सो गाइस, अगर आप लोग ओप्पो के डिवाइस यूज़ कर रहे हैं और ओप्पो के डिवाइस में अगर आप लोगों को व्हाट्सअप ऐप में अगर कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, व्हाट्सअप ऐप आप लोग के फ़ोन में काम न करे, तो कैसे आप लोग इस प्रॉब्लम को फिक्स करेंगे वो हम आप लोगों को इस वीडियो में बताएंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। तो गाइस, यहाँ पे आप लोग को सिंपल करना क्या पड़ेगा, सबसे पहला सॉल्यूशन रहता है आप लोग अपने फ़ोन में प्ले स्टोर ओपन करिए, देन आप लोगों को सर्च बार पे क्लिक करना होगा और यहाँ पे हम सर्च करेंगे व्हाट्सअप। ठीक है, व्हाट्सअप पे हमने क्लिक किया। अब यहाँ पे आप लोग को ढूंढना देखना है कि व्हाट्सअप पे कोई अपडेट तो अवेलेबल नहीं है। अगर व्हाट्सअप में कोई अपडेट अवेलेबल होगा तो सिंपल आप लोगों को अपने व्हाट्सअप को अपडेट कर लेना है। ठीक है, ये भी एक सॉल्यूशन है। उसके बाद दूसरा सॉल्यूशन क्या है, काफ़ी केसेस में क्या हो जाता है कि हम व्हाट्सअप पे कुछ रिस्ट्रिक्शन लगा देते हैं, जैसे कि इंटरनेट का ही, तो उसकी वजह से भी वाई हॉटस्पॉट काम नहीं कर, माफ़ी चाहूँगा, व्हाट्सअप काम नहीं करता। तो सिंपल आप लोग को क्या करना होगा, आप लोग जाएंगे अपने फ़ोन के सिस्टम सेटिंग्स पे, आप लोग के फ़ोन में एडिशनल सेटिंग्स होगा या फिर सिस्टम सेटिंग्स होगा, आप लोग को क्लिक करना होगा। देन आप लोग को यहीं पे बैकअप एंड रीसेट मिलेगा, इस पर क्लिक करेंगे, रीसेट फ़ोन पे क्लिक करें। देन आप लोगों को एक ऑप्शन मिलेगा रीसेट ऑल सेटिंग्स का, तो आप लोगों को अपने फ़ोन में ऑल सेटिंग्स को रीसेट कर देना है। इसमें आप लोगों का स्टोरेज का कोई भी डाटा डिलीट नहीं होगा, आप लोगों को निश्चिंत रहना है। बेसिकली इसमें होगा कि अगर किसी भी गलत एक्टिविटी की वजह से व्हाट्सअप ऐप काम नहीं कर रहा होगा तो सब कुछ डिफ़ॉल्ट हो जाएगा और आप लोगों की प्रॉब्लम भी फिक्स हो जाएगी। ठीक है, अगर यह तरीके भी काम न करे तो लास्ट का सॉल्यूशन क्या बचता है, आप लोग को अपने व्हाट्सअप का बैकअप ले लेना है। देन आप लोग को जाना होगा अपने फ़ोन की सेटिंग्स में। सेटिंग्स को ओपन करने के बाद आप लोगों को जाना होगा ऐप्स पे, उसके बाद ऐप मैनेजमेंट पे क्लिक करेंगे। देन हम यहाँ पे सर्च कर लेते हैं व्हाट्सअप, ये आ चुका है व्हाट्सअप। देन स्टोरेज यूजेज पे क्लिक करें और आप लोग को इसका डाटा यहाँ पे क्लीन कर लेना होगा। सिंपल आप लोग को यह मेथड को यूज़ करना है, डेफिनेटली आप लोगों की प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, Jai Mata Di.